हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Pratima's unique diary में। दोस्तों, ये वीडियो है सकट चौथ की संपूर्ण जानकारी दी गई है इस वीडियो में, जिसमें किस दिन व्रत रखना है, पूजा विधि क्या है, महत्व क्या है, क्यों रखा जाता है ये व्रत, उसकी कथा क्या है, इसके साथ साथ में कौन से उपाय करने चाहिए और किन नियमों का विशेष तौर पे ध्यान रखना चाहिए, संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में दी गई है। हिंदू धर्म में तिलकुट चौथ भगवान गणेश जी को समर्पित होता है। अलग अलग जगह पर इसे संकटा चौथ, तिल चौथ, गणेश चौथ, वक्रतुंड, संकष्टी चतुर्थी, माघी चौथ, तिलवा tilkut chauth, bahula chauth, लंबोदर शंकर चौथ, इन सब नामों से जाना जाता है अलग अलग जगह पर। इस बार कब रखा जाएगा सकट चौथ का व्रत? तो इस बार 10 तारीख को शुरू होगा चतुर्थी तिथि और ख़त्म होगी 11 तारीख को। वैसे तो सकट चौथ के लिए उदया तिथि 11 जनवरी को प्राप्त होगी, लेकिन इस चतुर्थी पर चंद्रमा की पूजा का खास विधान है, इसलिए सकट चौथ का व्रत 10 जनवरी मंगलवार को ही किया जाएगा। मुहूर्त क्या है व्रत का? माघ माह की कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि 10 जनवरी को दोपहर बारह बजकर नौ मिनट पर शुरू होगी, जो 11 जनवरी को दोपहर दो बजकर इकतीस मिनट पर समाप्त होगी। ऐसे में सकट चौथ का व्रत 10 जनवरी को रखा जाएगा। इस दिन चंद्रोदय का समय रात्रि आठ बजकर इकतालीस मिनट पर रहेगा। अलग अलग शहरों में थोड़ा बहुत पाँच दस मिनट का चेंजेस हो सकते हैं। अब संकटा चतुर्थी का महत्व क्या है? महिलाएं सुखी जीवन, संतान की लंबी आयु के लिए सकट चौथ का व्रत करती हैं। इस दिन इस व्रत में भगवान गणेश जी को तिल का भोग लगाया जाता है। इसी दिन भगवान गणेश ने अपने माता पिता की परिक्रमा कर अपनी तीक्ष्ण बुद्धि का परिचय दिया जाता है। ऐसा माना जाता है इस दिन गणपति जी की पूजा करने और मंत्रों का जप करने से बच्चे की बुद्धि और बल में वृद्धि होती है। गौरी पुत्र गजानन साधक की हर मनोकामना पूर्ण करते हैं। सकट चौथ का व्रत बिना जल के रखा जाता है। सकट चौथ यानी तिलवा चौथ व्रत की पूजा सामग्री क्या क्या आपको पूजा में लगने वाला है। इस दिन गणेश जी की स्थापना के लिए लकड़ी की छोटी सी चौकी चाहिए या फिर चकला, और उस पर बिछाने के लिए एक पीला वस्त्र, गणेश जी को अर्पित करने के लिए पीला वस्त्र और जनेऊ, अभिषेक करने के लिए गंगा जल, लाल और पीले फूल, दूर्वा की 21 गांठ जरूर रखिएगा और मोदक, लड्डू, तिल के लड्डू, तिलकुट, तिल की खीर और अन्य पकवान। इसके साथ साथ चंदन, रोली, रक्षा सूत्र, पान का पत्ता, सुपारी, अगरबत्ती, धूप, दीप, अक्षत, हल्दी, दीपक, गाय का घी, दही, ये सब सामान चाहिए। कलश, कलश के लिए ढक्कन, आम का पत्ता, गौरी गणेश, गणेश जी की मूर्ति या तस्वीर, मौसमी फल, गाय का दूध चाहिए चंद्रमा को अर्पित करने के लिए, सकट चौथ व्रत कथा की पुस्तक, और ब्राह्मण को दान देने के लिए वस्तुएं जो भी चाहिए और उसके बाद पारण के लिए फल, मिठाई, शकरकंदी, तिल आदि। सकट चौथ की पूजा विधि। इस व्रत को महिलाएं निर्जला करती हैं, जिसमें भगवान गणेश जी की विधिवत पूजा करनी होती है। माघ मास की चतुर्थी के दिन ब्रह्म मुहूर्त में स्नान करने के बाद व्रत का संकल्प लिया जाता है और पूरे दिन निराहार रहकर रात्रि में चंद्रोदय के पश्चात चंद्रमा को अर्घ देकर व्रत संपन्न किया जाता है। कैसे किया जाता है तिल संकटा चौथ पर पूजन? चतुर्थी के दिन सुबह स्नान आदि से निवृत्त होकर स्वच्छ वस्त्र धारण करें। इस दिन व्रतधारी लाल या पीले रंग के वस्त्र धारण करें। श्री गणेश जी की पूजा करते समय अपना मुंह पूर्व अथवा उत्तर दिशा की ओर रखें। तत्पश्चात स्वच्छ आसन पर बैठकर भगवान गणेश जी का पूजन करें। फूल, रोली, मौली, अक्षत, पंचामृत आदि से श्री गणेश भगवान को स्नान कराकर विधिवत तरीके से पूजा करें। गणेश पूजन के दौरान धूप दीप आदि से श्री गणेश की आराधना करें। श्री गणेश भगवान को तिल से बनी वस्तुओं, तिल गुड़ के लड्डू और मोदक का भोग लगाएं। ओम सिद्ध बुद्धि सहित महागणपति आपको नमस्कार है। नैवेद्य के रूप में मोदक व ऋतुफल आदि अर्पित करें। सायकाल के समय व्रतधारी संकटी गणेश चतुर्थी की कथा पढ़ें अथवा सुनें और सुनाएं। तत्पश्चात गणेश भगवान की आरती करें। विधिवत तरीके से गणेश भगवान की पूजा करने के बाद गणेश मंत्र ओम गणेशाय नमः अथवा ओम गंग गणपतये नमः की एक माला का अर्थात 108 बार गणेश मंत्र का जाप अवश्य करें। इस दिन अपनी सामर्थ्य के अनुसार गरीबों को दान करें। तिल गुड़ के लड्डू, कंबल या कपड़े आदि का दान अवश्य करना चाहिए। चतुर्थी व्रत चंद्रोदय की पूजा के बाद ही संपन्न होता है। इस दिन व्रत का पारण चंद्र पूजन के पश्चात ही करना चाहिए। चांद निकलने के बाद दूध मिले जल से चंद्रमा को अर्घ्य देना चाहिए। चंद्रोदय होने पर लोटे में शुद्ध जल भरकर उसमें लाल चंदन, कुश, पुष्प, अक्षत, दूध आदि डालकर चंद्रमा को अर्घ दें और साथ साथ में बोलें, हे गगन रूपी समुद्र के माणिक्य चंद्रमा, दक्ष कन्या रोहिणी के प्रियतम गणेश भगवान के प्रतिबिंब, आप मेरा दिया हुआ यह अर्घ स्वीकार कीजिए। चंद्रमा को यह दिव्य पापनाशक अर्घ देकर परिवार की कुशलता की प्रार्थना करिए। यहाँ पर इसके बाद आपको व्रत का पारण करना होता है। इसके साथ साथ दान देने के लिए गुड़ और तिल का तिलकुटा बनाकर उसे दान करना चाहिए। यदि संभव हो तो दस महादान। दस महादान में क्या क्या आता है? अन्नदान, नमक का दान, गुड़ दान, स्वर्ण दान, तिल दान, वस्त्र का दान, गौघृत का दान, रत्नों का दान, चांदी का दान और दसवां शक्कर का दान करें। ऐसा करके प्राणी दुख दर्द का और कर्ज, रोग, अपमान के विष से मुक्ति पा सकता है। इस दिन गाय और हाथी को गुड़ खिलाने से अकाल मृत्यु का भय नहीं रहता है। अगर सारे दान आप दस दान नहीं कर सकते हैं तो आपको गुड़ और तिल का तिलकुटा बनाकर उसे ज़रूर दान करना चाहिए।
इस व्रत के नियम क्या हैं, किन नियमों का विशेष ध्यान रखना है। महिलाओं को निर्जल व्रत करना चाहिए और साथ ही चंद्रोदय के पश्चात अर्घ देकर व्रत का पारण करना चाहिए। इस दिन काले रंग के कपड़े नहीं पहनना चाहिए। चंद्रमा को अर्घ देते समय ध्यान देना है कि जल के छींटे पैरों पर नहीं पड़ने चाहिए। सकट चौथ का व्रत कब से रखा जाता है, उसकी कथा कुछ इस प्रकार है। सतयुग में राजा हरिश्चंद्र के राज्य में एक कुम्हार था। एक बार तमाम कोशिशों के बावजूद जब उसके बर्तन कच्चे जा रहे थे तो उसने यह बात एक पुजारी को बताई। उस पुजारी ने बताया कि किसी छोटे बच्चे की बलि से ही ये समस्या दूर होगी। इसके बाद उस कुम्हार ने एक बच्चे को पकड़कर आवा में डाल दिया। वह सकट चौथ का दिन था। काफ़ी खोजने के बाद भी जब उसकी माँ को उसका बेटा नहीं मिला तो उसने श्री गणेश जी के समक्ष सच्चे मन से प्रार्थना की। उधर जब कुम्हार ने सुबह उठकर देखा तो आवा में उसके बर्तन तो पक गए, लेकिन बच्चा फिर भी सुरक्षित था। इस घटना के बाद कुम्हार डर गया और राजा के पास पहुंचकर पूरी कहानी बताई। इसके पश्चात राजा ने बच्चे और उसकी माँ को बुलवाया तो माँ ने संकटों को दूर करने वाले सकट चौथ की महिमा का वर्णन किया। तभी से महिलाएं अपनी संतान और परिवार के सौभाग्य और लंबी आयु के लिए इस व्रत को करने लगीं। सकट चौथ यानी माघ के दिन जो चौथ आती है उसमें आपको कुछ खास उपाय करने चाहिए। सकट चौथ के दिन पूजा घर में तांबे के लोटे में गंगा जल भरकर और एक सुपारी रख दें। ऐसा करने से घर में सकारात्मकता आती है। दूसरा, सकट चौथ के दिन गणेश जी की पूजा करते समय लाल कपड़े में श्री यंत्र और उसके बीच में सुपारी रखें। इसके बाद गणेश जी के साथ ही इसकी पूजा करें। फिर शाम के समय इसे तिजोरी में रख दें। ऐसा करने से घर में धन दौलत में वृद्धि होती है। किसी विशेष कार्य में सफलता पाने के लिए इस दिन गणेश जी के सामने दो सुपारी और दो इलायची रखें। इसके बाद श्री गणेश जी का पूजन करें। ऐसा करने से सफलता प्राप्त होगी। इस दिन गणपति बप्पा का आशीर्वाद पाने के लिए गणेश चालीसा का पाठ और आरती करें। गणेश चालीसा के पाठ से ही गणेश जी प्रसन्न हो जाते हैं और भक्तों की सभी मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं। गणेश भगवान की कृपा पाने के लिए इस दिन गणपति जी को मोदक और तिल के लड्डू का भोग लगाएं। कम से कम 21 गांठ दूर्वा अर्पित करें। ऐसा करने से किसी भी कार्य में सफलता हासिल होती है। किसी विशेष कार्य की सिद्धि के लिए गणेश जी के मंत्रों का जप करें, जिससे आपको सफलता मिलेगी। इसके साथ साथ सकट चौथ के दिन दाईं सूंड वाले गणपति की पूजा करें। ऐसा करने से आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। कहते हैं दाईं सूंड के गणपति के पूजन में विशेष सावधानी की आवश्यकता होती है और जो कठिनाई से प्रसन्न होते हैं, इसलिए सकट चौथ के दिन इसकी पूजा जरूर करें।
इसके साथ साथ सकट चतुर्थी के दिन विद्यार्थी ओम गंग गणपतये नमः का 108 बार जप करके प्रखर बुद्धि, उच्च शिक्षा और गणेश जी की कृपा प्राप्त कर सकते हैं। ओम एक दंताय विद्महे वक्रतुंडाय धीमहि तन्नो दंती प्रचोदयात। इसका जप करके जीवन के सभी कष्टों और कार्य से बाधाओं से दूर रहेंगे आप। इन मंत्रों का विशेष तौर पे आपको ध्यान देना है। इस दिन व्रत के दिन आपको कौन सी भूल चूक और गलतियों को से बचना चाहिए। तो दोस्तों, सकट चौथ के दिन तुलसी का पूजा में बिल्कुल भी उपयोग नहीं करना चाहिए। ऐसा कह माना जाता है कि गणेश जी ने तुलसी जी का विवाह प्रस्ताव ठुकरा दिया था, जिसके बाद तुलसी जी ने गणेश जी को दो विवाह का श्राप दिया था। तो वहीं गणेश जी ने तुलसी जी का विवाह एक राक्षस के साथ होने का श्राप दिया। इसके बाद गणेश पूजन में तुलसी का प्रयोग तब से ही नहीं किया जाता है। इसके साथ साथ काले रंग के वस्त्र ना पहने, इसकी जगह आप सकट चौथ के दिन पीले या फिर लाल रंग के वस्त्र अति उत्तम माना जाता है। अर्घ देते समय आपको ध्यान देना है कि जल के छींटे शरीर पर या फिर पैरों पर ना पड़े। अर्घ सावधानी पूर्वक आराम से धीरे धीरे देना चाहिए। पूजा के बाद चंद्रमा को अर्घ देने से ही व्रत पूरा होता है। चंद्रमा को बिना अर्घ दिए भूल कर भी व्रत का पारण नहीं करना चाहिए। इस दिन भूल से भी गणेश जी की सवारी मूषक यानी चूहे को सताना नहीं चाहिए। ऐसा करने से गणेश भगवान नाराज हो सकते हैं। तो दोस्तों, तिल संकष्टी चतुर्थी की ये संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में दी गई है। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।